दूस्तो फाइनली अब याँ पर टीम RCB का मुकाबला हुएने वाला है दिली लिग है पिडिल्स के किलाफ में 15 तारिको दिन में 3 बजे दूस्तो हुए पिशिले दोनों ही किलाफ हुए। फिर दोस्तों लगनों के खिलाफ एक जीता वो मुकाबला हाड चुकी है ऐसे में इस मुकाबले को जीतने गले टीम, आर्सी भी काफी बड़ी-बड़ी रनीदिया बना रही है और काफी बड़ी-बड़ी स्टैटिसिस अपनाने वाली है क्योंकि दोस्ते मुकाबले जो है काफ़ी टक्र का होने वाला है उस मुकाबले को जीतने के लिए team rcb हर संबाव परयास करेगी दोस्तो पिछले मुकाबले बल्लेबाची का कोई तोड नहीं क्या पैति बल्लेबाची करी थी क्या पैति फिल्टिंग करी थी लेकिन दोस्तो गेंदबाची एक बहुती बड़ा माइनस पॉइंट सावित हुई लेकिन दोस्तो इस बार हमारे फेवरेट हसरंगा वनिंदू हसरंगा टीम RCB को जोइन कर चुके हैं और दोस्तो इस मुकाबलेगे में डेफिनेटली खेलेंगे तो ऐसे में दोस्तो एक बहुती बड़ा प्लस पॉइंट हम कह सकते है टीम RCB को मिल जाता है और दोस्तो आपको बताते कि चोदो तरीकों यहापर जोज हैसलबूर्ट भी टीम RCB को जोइन कर लेंगे शायद वो आपको ना खेलते दिखने नजराएंगे आपर दोस्तो प्लेइंग इलाएंगे ना शामिल होते नजराएंगे लेकिन दोस्तो हसरंगा काफी 22-3 फॉर्म में नजरा रहे हैं और काफी बड़े-बड़े हिट्स लगाते नजरा रहे हैं टीम RCB के लिए प्रैक्टिस कैम में तो ऐसे मैं दोस्तों कहा जएक है कि वनीदू हसरंगा अपने पूरी तयारी से आए है तो ऐसे में दोस्तों बात करें प्लेइंग इलाए उन क्या बनेगी तुक करें प्लेइंग इलाए निया बनेगी दोस्तों की दार शीद के लिए परिटत्री में दोस्तों बाद इसे में दोस्तों वे उननेगी। तो दूस्तों यहां पर ओपनिंग जोड़ी रहने वाली है यहां पर फैब डू प्ले सीशन विराट गोली की ना पर तरी की पोजिशन पर माई पार लोग पर जो काफी बैतीन फॉर्मेल जरा रहे हैं खेलते जराएंगे नमबर चार पर हमारे ग्लेन मैसल केलेंगे जो हाँ खेलते जराने वाले हैं नमबर एट की पोजिशन पर आपको यहां पर डैविट विली खेलते जराएंगे नमबर नाइन की पोजिशन पर कोई भी दो राइड नहीं है यहां पर हसरंगा गये नमबर दस की पोजिशन पर हर्शल पटेल या फिर अकास दीब जो है आपको ख खेलतेर ज़रा सकते हैं हाला कि दोस्तों यहां पर अभी नास सिंग का भी आपको देखने को मिल जाता है नमबर एकार पॉजिशनल पर आपको मौमब सीराज खेलतेर जड़ाएंगे तो दोस्तों कुछ इस तरह की ब्लेंग नमताएगी दोस्तों आप नीचे कमेंट करके बत सब्सक्राइब करेजिए